हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जनरल साइंस के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो मैंने प्रीवियस HPSSC हमीरपुर के एग्जाम में ये क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो फ्रेंड्स, इन क्वेश्चंस के मैं आपको जितने भी आंसर बताऊंगा वो फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग ही बताऊंगा जो हमीरपुर बोर्ड ने जारी की थी। तो फ्रेंड्स, आपने क्या करना है, इन क्वेश्चंस के शॉर्ट फॉर्म में नोट्स ज़रूर बना लेने हैं क्योंकि रिवीजन के टाइम ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, ये क्वेश्चंस आपको आगामी HPSSC JBT commission, SI conductor, JYT post code 965 और, और वेरियस एग्ज़ाम जो हमीरपुर बोर्ड द्वारा कंडक्ट किए जा रहे हैं और आगे भी किए जाएंगे, उन सभी एग्ज़ाम में ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप HP TET की तैयारी भी कर रहे हो तो इसके लिए भी मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप वहां पर जाकर वीडियोस देख सकते हो। वहां पर आपको HP TET के रिगार्डिंग 100 प्लस वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 117 में बोला गया कि the universal law of gravitation is attributed to. तो गुरुत्वाकर्षण का जो सार्वभौमिक नियम था वो प्रतिपादित किसने किया था? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, न्यूटन जो है इसको इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। जो universal law of gravitation is attributed to Newton. तो ये उन्होंने न्यूटन ने ये लॉ दिए थे। आपको पता होगा इन्होंने अपनी प्रिंसिपिया जो पुस्तक थी, प्रिंसिपिया में प्रिंसिपिया जो बुक थी न्यूटन की, उसमें उन्होंने पहली बार इन नियमों के बारे में प्रतिपादित किया था, बताया था। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 118 में बोला गया कि the energy possessed by a body by a virtue of its motion is. तो किसी निकाय द्वारा उसके गति के गुण द्वारा धारित ऊर्जा कौन सी है? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 118 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है। ये काइनेटिक एनर्जी होती है, गतिज ऊर्जा होती है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। The energy possessed by a body by virtue of its motion is kinetic energy. Question number 119 पे चलते हैं। The transfer of, the transfer of heat by the physical movement of matter is called. तो पदार्थ की भौतिक गति के द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण कहलाता है। तो transfer of heat by the physical movement of matter is called, उसे क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर 119 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, उसे संवहन कहते हैं, कन्वेक्शन कहते हैं। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। पदार्थ, पदार्थ की भौतिक गति के द्वारा ऊष्मा का जो स्थानांतरण होता है वो संवहन कहलाता है, कन्वेक्शन कहलाता है। क्वेश्चन नंबर 120 पे चलते हैं। The audible range for human ear is. तो मानव कर्ण की जो श्रवण परास है वो कितनी है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है 120 का ऑप्शन नंबर सी है, 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज तक जो हमारी मनुष्य की, जो ह्यूमन है वो कितनी रेंज तक सुन सकते हैं। तो 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज तक, 20,000 हर्ट्ज तक उनकी सुनने की क्षमता होती है ह्यूमन ईयर की। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 121 पे चलते हैं। Bats can fly in the dark because. तो चमगादड़ अंधेरे में उड़ सकता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपने देखा होगा जो चमगादड़ होती है वो अंधेरे में उड़ सकती है, क्यों उड़ती है, इसका रीज़न क्या है? तो क्वेश्चन नंबर 121 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, अल्ट्रासोनिक्स के कारण। अल्ट्रासोनिक्स के कारण जो चमगादड़ होती है वो अंधेरे में उड़ सकती है। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है।
क्वेश्चन नंबर 122 पे चलते हैं। 122 में बोला गया कि which is which mirror is used as a shaving mirror. तो दाढ़ी बनाने के लिए किस दर्पण का उपयोग होता है? कई बार हमने ये क्वेश्चन डिस्कस किया है। तो mirror is used as a shaving mirror. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, कनकेव मिरर जो है, अवतल दर्पण जो है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। जो शेविंग मिरर होता है वो कौन सा होता है? वो कनकेव मिरर होता है। क्वेश्चन नंबर 123 पे चलते हैं। In an electric bulb the filament is made of. तो विद्युत बल्ब में जो फिलामेंट बना होता है वो किसका बना होता है? क्वेश्चन नंबर 123 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, वो टंगस्टन का बना होता है। किसका? टंगस्टन का बना होता है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 124 पे चलते हैं। Hydrogen bomb is based on. तो हाइड्रोजन बम जो है वो आधारित होता है, किसके ऊपर बेस्ड होता है? क्वेश्चन नंबर 124 का जो करेक्ट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, न्यूक्लियर फ्यूजन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नाभिकीय संलयन पर जो हाइड्रोजन बम होता है वो बेस्ड होता है न्यूक्लियर फ्यूजन पे, नाभिकीय संलयन पर। क्वेश्चन नंबर 125 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 125 में बोला गया कि which acid is used in lead storage batteries. तो सीसा संचायक सेल में कौन सा एसिड जो है वो प्रयुक्त होता है? Which acid is used in lead storage batteries. तो क्वेश्चन नंबर 125 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, सल्फ्यूरिक एसिड जो है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है सल्फ्यूरिक एसिड जो है वो यूज होता है लेड स्टोरेज बैटरीज में। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 126 पे चलते हैं। ब्लीचिंग पाउडर इज. तो ब्लीचिंग पाउडर किसे कहते हैं? क्वेश्चन नंबर 126 का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड जो को ब्लीचिंग पाउडर कहते हैं। अपने कमेंट सेक्शन में इसका जो केमिकल फॉर्मूला है वो अपने कमेंट सेक्शन में जरूर बताना है। क्वेश्चन नंबर 127 पे चलते हैं। Which is a good conductor of heat and electricity. ऊष्मा और विद्युत का सुचालक कौन है? तो ग्रेफाइट जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। Graphite is a good conductor of heat and electricity. तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 128 पे चलते हैं। ब्रॉन्ज इज ए. तो ब्रॉन्ज क्या है, कांसा क्या है? इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा 128 का वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, bronze is a mixture. Bronze mixture है, किसका मिक्सचर है ये आपने कमेंट सेक्शन में जरूर बताना है कि जो ब्रॉन्ज है वो किसका मिक्सचर है। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 129 पे चलते हैं। Glass is best described as a. तो कांच श्रेष्ठ वर्णित है, तो कांच को हम कैसे वर्णित कर सकते हैं, यानी कि डिस्क्राइब कर सकते हैं ग्लास को। तो इसको हम क्वेश्चन नंबर 129 का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी है। इसको हम super cooled liquid as a super cooled liquid इसको हम डिस्क्राइब कर सकते हैं ग्लास को। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। एक अतिशीतित द्रव के रूप में हम कांच को वर्णित कर सकते हैं, डिस्क्राइब कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है।
क्वेश्चन नंबर 130 पे चलते हैं। इसमें बोला गया कि which is a synthetic polymer. तो सिंथेटिक पॉलीमर कौन सा है, इनमें से कौन सा जो है संश्लेषित बहुलक है। तो सिंथेटिक पॉलीमर क्वेश्चन कौन सा है, क्वेश्चन नंबर 130 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, नाइलॉन जो है वो क्या है, एक सिंथेटिक पॉलीमर है। Nylon is a synthetic polymer. Question number 131 पे चलते हैं। Which is not a true snake. तो इनमें से कौन सा वास्तविक सर्प नहीं है, कौन सा ट्रू स्नेक नहीं है। क्वेश्चन नंबर 131 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, glass snake is not a true snake. बाकी जो आपके ब्लाइंड स्नेक हो गया, रैटल सर्प हो गया और समुद्री सी स्नेक हो गया, ये तीनों जो हैं वो आपके ट्रू स्नेक हैं। ग्लास स्नेक जो है वो ट्रू स्नेक नहीं है, वास्तविक सर्प नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 132 पे चलते हैं। Beri beri is caused by the deficiency of which vitamin. Vitamin तो वेरी वेरी रोग जो है वो किस विटामिन की कमी से होता है। नन ऑफ these इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। आपको पता है जो वेरी वेरी जो रोग होता है वो किस विटामिन की कमी से होता है, ये विटामिन बी की कमी से होता है, ये भी आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है excess of water in a body result in. तो शरीर में जल की अधिकता के परिणाम स्वरूप होता है, क्या होता है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, नन ऑफ these जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है अकॉर्डिंग टू फाइनल आंसर की। क्वेश्चन नंबर वन 134 पे चलते हैं। Pain relieving drugs are also known as. तो दर्द निवारक दवा को क्या कहते हैं। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, नन ऑफ these जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। आपने कमेंट सेक्शन में जरूर बताना है कि दर्द निवारक दवा को क्या कहते हैं। Pain relieving drugs are also known as. अगला प्रश्न है पेस मेकर is related. तो पेस मेकर किससे रिलेटेड है, पेस मेकर संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 135 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, नन ऑफ these जो है ये पेस मेकर जो होता है वो आपका हार्ट से रिलेटेड होता है, ये आपने याद रखना है, हार्ट से ये रिलेटेड होता है। पेस मेकर जो है संबंधित है वो आपका हार्ट से। अगला प्रश्न है <coughs> iron is abundantly found in. तो आयरन जो है प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। तो आयरन आपको पता होगा प्रचुर मात्रा में कहाँ पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 136 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, हरी सब्जियों में पाया जाता है। Iron is abundantly found in green vegetables. तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन अगले प्रश्न में बोला गया कि vegetables are cooked in lesser time by adding a pinch of salt while cooking because. तो सब्जियों को पकाते समय उसमें एक चुटकी नमक डालने पर वे कम समय में पक जाती है। क्यों पक जाती है, इसका रीज़न क्या है। क्वेश्चन नंबर वन का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, जल का जो क्वथनांक होता है वो बढ़ जाता है, boiling point, boiling point of water जो है वो इंक्रीज हो जाता है, जिस कारण जिस कारण सब्जियों को पकाते समय उसमें एक चुटकी नमक डालने से वे कम समय में पक जाती है। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। Boiling point, point of water increase होने पर सब्जियों में एक चुटकी नमक डालने पर वे कम समय में पक जाती हैं।
क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं। In a filament type light bulb most of the electric power consumed appeared as. तो फिलामेंट प्रकार के प्रकाश बल्ब में उपभोग की गई अधिकांश विद्युत शक्ति प्रकट होती है, कहाँ प्रकट होती है? क्वेश्चन नंबर सेकंड का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, अवरक्त प्रकाश में, इंफ्रारेड लाइट में। फिलामेंट प्रकार के जो प्रकाश बल्ब में उपभोग की गई अधिकांश विद्युत शक्ति जो प्रकट होती है वो इंफ्रा इंफ्रारेड लाइट में होती है। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर तीन पे चलते हैं। An image found by a plane mirror that can not be obtained on a screen is called. तो समतल दर्पण द्वारा जो निर्मित प्रतिबिंब है जो कि पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता है उसे क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर थर्ड का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, वर्चुअल इमेज उसे कहते हैं। Image formed by a plane mirror that can not be obtained on a screen is called virtual image. आभासी प्रतिबिंब जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे चलते हैं। Conversion of sound energy into electric electrical energy is done by. तो ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में डैश द्वारा पर, परिवर्तित किया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, माइक्रोफोन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। Conversion of sound energy into electrical energy is done by microphone. ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में माइक्रोफोन द्वारा परिवर्तित किया जाता है। क्वेश्चन नंबर पाँच पे चलते हैं। Which is used a moderator in nuclear reactor. तो नाभिकीय रिएक्टर में मंदक के रूप में कौन सा प्रयुक्त होता है? Which is used as a moderator in nuclear reactors. तो क्वेश्चन नंबर पाँच का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, ग्रेफाइट जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। Graphite is used as a moderator in nuclear reactors. Question number छः पे चलते हैं। Which is a pure element. Pure element कौन सा एक शुद्ध तत्व है ये आपने बताना है। क्वेश्चन नंबर छः का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, सोडियम जो है वो एक प्योर एलिमेंट है। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सात पे चलते हैं। Which mineral does not contain oxygen. कौन से खनिज में ऑक्सीजन नहीं होती है ये आपने बताना है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, क्रायोलाइट जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। इस मिनरल में ऑक्सीजन नहीं होती है। क्वेश्चन नंबर एट पे चलते हैं। विच गैस is coloured. कौन सी गैस जो है वो रंगीन होती है? क्वेश्चन नंबर आठ का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, क्लोरीन जो है, chlorine gas is coloured. Option number C इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। इस वीडियो का ये लास्ट क्वेश्चन है, fire fighting clothes are made from. तो अग्निरोधी पोशाक जो है वो बनी होती है, किससे बनी होती है? क्वेश्चन नंबर नाइन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, एस्टेवेस्टोस जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। एस्बेस्टोस जो है, फायर फाइटिंग क्लोथ्स जो होते हैं वो बने होते हैं एस्बेस्टोस से। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आज हमने जनरल साइंस के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए जो प्रीवी जो प्रीवियस HPSSC Hamirpur के एग्जाम में ये क्वेश्चंस पूछे गए थे।
तो फ्रेंड्स, इन क्वेश्चंस के मैंने आपको जितने भी आंसर बताए वो फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग ही बताए हैं जो हमीरपुर बोर्ड ने जारी की थी। तो आपने क्या करना है, इन क्वेश्चंस के शॉर्ट फॉर्म में नोट्स जरूर बना लेने हैं, क्योंकि रिवीजन के टाइम ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। अगर आप एच पी टेट की तैयारी भी कर रहे हो तो इसके लिए भी मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप वहां पर जाकर वीडियोस देख सकते हो। वहां पर वहां पर आपको एच पी टेट के रिगार्डिंग हंड्रेड प्लस वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी। तो ये क्वेश्चंस आपको HPSSC JBT commission, SI conductor, JYT post code नौ सौ पैंसठ और वेरियस एग्जाम जो हमीरपुर बोर्ड द्वारा कंडक्ट किए जा रहे हैं और आगे भी किए जाएंगे, उन सभी एग्जाम में ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। तो thank you friends.